Hey everyone, welcome to tathastu-ICS. I hope you all are good because large number of people across the world are not, and the reason is marine heat waves. इसकी वजह से लगभग पूरी दुनिया इस वक्त परेशान है। तो हम इस टॉपिक को आज कवर करने जा रहे हैं। हम देखेंगे कि marine heat waves क्या हैं, किस तरीके से ये डिवाइडेड है अलग-अलग सेक्टर्स में और कैसे ये पूरी दुनिया को इम्पैक्ट कर रहा है। ठीक है, तो शुरू करते हैं। marine heatwaves क्या है। सबसे पहली बात, ये न्यूज़ में क्यों है, किस वजह से है? इसलिए क्योंकि ये जो जून अभी बीता है, पिछला जून, it is recorded as one of the hottest June ever recorded on the planet Earth. इससे ज्यादा गर्म जून कभी भी नहीं रहा। एंड इट इज एक्सपेक्टेड कि ये जो जुलाई जो चल रही है ये इस जून, जून को भी सरपास कर देगा। July expected to surpass the June, the warmest month in possibly hundreds of thousands of years. तो धरती इस वक्त इतनी गर्म है कि वो पिछले कई सौ हजारों सालों में गर्म नहीं रही, ये पिछले दो महीने। ठीक है, तो इसी की वजह से, इस पूरी राइजिंग टेम्परेचर की वजह से ये सिर्फ लैंड को ही इफेक्ट नहीं कर रहा है कि लैंड पे टेम्परेचर बढ़ रहा है, इसकी वजह से जो सी सरफेस है, ग्लोबल सी सरफेस है, उसका टेम्परेचर भी लगातार बढ़ते जा रहा है और वहीं से marine heat waves, heat waves आ रहे हैं। ये माना गया है कि पिछले सात सालों में लगातार ओशन का टेम्परेचर बढ़ता ही गया है। दो हज़ार सोलह से लेके अभी तक दो हज़ार तेईस तक लगभग सात साल हो गए हैं और हर साल ओशन का टेम्परेचर अपने पिछले साल के मुकाबले ज्यादा रहा है, eventually causing the heat waves which are observed worldwide as a result of elevated ocean temperature which has been elevating for the last seven years. और इसीलिए सिचुएशन बहुत ज़्यादा अलार्मिंग है और इसके लिए लोग, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस जो अपने काम कर रही हैं वो तो हैं ही, पर हम देखते हैं कि ये जो इम्पैक्ट है, जो धरती इतना गर्म हो रही है उसके साथ साथ ओशंस इतने गर्म हो रहे हैं तो और लगातार गर्म होते जा रहे हैं, तो उसके इम्पैक्ट किस तरीके से उसका इम्पैक्ट है। उससे पहले डेफिनेशन क्या है कि marine heat waves होते क्या हैं। अगर आपके प्रीलिम्स में आपसे पूछ लिया जाए या एक क्वेश्चन जब आएगा तो आपको जो इंट्रोडक्शन लिखना है उसमें एक डेफिनेशन रहेगी, तो वो एक बार देख लो कि वो होते हैं क्या है। Marine heat waves are extreme weather events that occur in the ocean. Ocean के अंदर जो एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स होते हैं उन्हें marine heat waves कहा जाता है। Characterized by a significant increase in the surface temperature of a particular region of the sea. ठीक, इंपॉर्टेंट ये है, अगर प्रीलिम्स में कुछ ऐसा आ जाए कि क्या पूरे सी का टेम्परेचर एक साथ बढ़ता है तो उसको marine heatwave बोला जाता है, नहीं। अगर किसी सी का कोई एक पर्टिकुलर रीजन है और उसका टेम्परेचर अपने पिछले टाइम से बढ़ता हुआ आ रहा है तो भी ये माना जाएगा कि उस एरिया में वो जो marine heatwave M H W है वो अकर हो रहा है। और कैसे एवरेज टेम्परेचर से लगभग तीन से चार डिग्री सेल्सियस तक अगर वो बढ़ता है तो।
ठीक, marine heat waves persist for at least five consecutive days, मतलब पाँच दिन तक अगर ऐसे टेम्परेचर बढ़ा रहे तो मानते हैं कि हाँ उस एरिया में वो marine heatwave आ रहा है। लेकिन ऐसा नहीं कि ये सिर्फ कुछ दिनों तक सीमित है। It goes on for, it can last for weeks, for months, for even for years. ठीक है, मतलब पाँच दिन से शुरू होके और पाँच सालों तक ये सिचुएशन ऐसी ही रह सकती है कि ओशियन के उस रीजन का टेम्परेचर एबनॉर्मल रहे। ठीक, तो broad definition marine heat waves की ये है। करंट स्टेटस की बात करें तो कि इस वक्त heat waves कहाँ कहाँ हैं, तो आप वो इसके थ्रू समझ लो, जो शुरुआत की स्लाइड थी कि शायद ही अब दुनिया में कोई ऐसी जगह बची है जहाँ पे marine heatwaves ना आ रही हो। ठीक, North East Pacific, Mediterranean, South tropical South Atlantic, tropical East Atlantic, you name it, हर जगह पे ये है। इवन ट्विटर इंस्टाग्राम पे आप जाके देखोगे थोड़ा सा, अगर आपका पेज जो है, आपके पेजेस current अफेयर्स की न्यूज़ को और ऐसी चीज़ों को फॉलो करते हैं तो आपको देखेगा कि कैसे ज़्यादातर लोग बीचेस के पास हैं और वो ओशियंस की ठंडी और इस चीज़ों के पास हैं कि वो अपने आप को इस गर्मी से बचा के रख सकें। ठीक, these events can have severe impact. अब इसका इम्पैक्ट मरीन लाइफ पे भी होगा, कोरल्स की ब्लीचिंग पे भी होगा, मरीन पॉपुलेशन पे भी होगा और वेदर पैटर्न से लेके क्लाइमेट से लेके ह्यूमंस हर किसी को ये इम्पैक्ट करेगा। ठीक, तो एक बार इस इम्पैक्ट को देख लेते हैं कैसे ये इम्पैक्ट करेगा। उससे पहले एक बार कि जो कोरल ब्लीचिंग एक वर्ड आया आगे आगे जाके फिर से एक बार आने वाला है, तो वो है क्या, कोरल ब्लीचिंग क्या होती है? तो ब्रॉडली ये है कोरल जो समुद्र में नीचे जब आ, वो डाइविंग वगैरह की वीडियोस और जिंदगी ना मिलेगी दोबारा देखने के बाद हर किसी का आएगी एक बार डाइव हो जाए, तो ये ऐसे कोरल है जो नीचे दिखता है जिसमें सबसे इसे हेल्दी कोरल बोला जाता है। It is coated with an algae जिसे कहा जाता है जूजेंथलाई। ठीक है, वो इसका एक कवच की तरह इसके साथ रहता है, लेकिन जैसे जैसे वो जूजेंथलाई अपने इस कोरल को छोड़ने लगता है तो वो ऐसे स्ट्रेस्ड कोरल बन जाता है। ठीक, और जैसे वो पूरी तरीके से छोड़ देता है तो ये ब्लीच्ड कोरल होता है जो कि डिजीज, वल्नरेबिलिटी और डेथ के लिए काफी ज्यादा प्रोन रहता है। और अगर ये सिचुएशन रिवाइव नहीं हुई, अगर पानी रिवाइव नहीं हुआ, वाटर उतना ही गंदा रहा, उतना ही एबनॉर्मल रहा, तो इवेंचुअली वो कोरल डेड हो जाता है, ब्लैक हो जाता है। ठीक, तो ऐसा दिखने वाला खूबसूरत कोरल इस बढ़ते हुए टेम्परेचर की वजह से धीरे धीरे जाके ये इम्पैक्ट आता है कि वो इवेंचुअली डेड हो जाता है। इम्पैक्ट की बात करें कि marine heatwaves का इम्पैक्ट कहाँ कहाँ है, तो वो हर किसी पे है, ह्यूमन से लेके मरीन लाइफ से लेके हर किसी पे। ठीक, जैसे वेदर पैटर्न की हमने जो बात की कि इसका इम्पैक्ट वेदर पैटर्न पे और क्लाइमेट के पैटर्न पे भी है कि वो उसको भी इफेक्ट करता है बहुत ज़्यादा। तो कैसे करता है? Marine heat waves result in a higher ocean temperature, strengthening storms like hurricanes and uh, tropical cyclones. यहाँ आपको इस तरफ दिख जाएगा ये रहा टॉर्नेडो, साइक्लोन, हरिकेन। तो ये marine heatwaves के अंदर जो भी आने की वजह से जो इम्पैक्ट होता है ना, वो ऐसे ऐसे इवेंट्स जो होते हैं वो उन्हें उसे और ज़्यादा फर्दर पुश देता है। ठीक, Warmer temperatures lead to increased evaporation and more heat transfer to the air, intensifying weather events. जब भी ऐसे हीट उत्पन्न होती है इन सारी चीज़ों की वजह से, तो एयर में जब वो ऊपर जाती है तो वो और ज़्यादा इन वेदर इवेंट्स को इंटेंसिफाई करता है। The continued warming of the planet makes MWH, uh, marine heat waves, more severe and prolonged, worsening their effects on the weather. सिर्फ उसी पे नहीं, ओशन लाइफ की अगर बात की जाए, जैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले इसलिए कोरल का इंट्रोडक्शन दे दिया था, क्योंकि marine heat waves, uh, waves cause coral bleaching, endangering coral reefs and marine ecosystem, eventually leading to the death of marine species and changes in migration pattern is observed. ठीक है कि एक तरफ से जो ऑर्गेनिजम्स हैं या जो भी स्पीशीज हैं जो वाटर के अंदर हैं वो अपना घर छोड़ छोड़ के दूसरी दूसरी तरफ जाती हैं। ये एक ये है कि devastating fish kills and destruction of the kelp forest किस तरीके से डिस्ट्रक्ट होता जा रहा है इसी marine heat waves के चक्कर में। ये 2005 की फोटो है एक्चुअली, और 8 साल बाद ये दिखाया गया 2013 की, डेट्स इस पर नहीं लिखी है बट ये है ऐसे, 2005 में ऐसा था और 2008 में ऐसा हुआ। रीज़न ऐसा होने का, इस डिग्रेडेशन का रीज़न क्या है? MHW, marine heat waves. Oceanic life पे क्या इम्पैक्ट होता है? वही एक और जो इम्पैक्ट है, एलियन स्पीसीज की बात बहुत बार होती है कि कैसे, जो मैंने कहा कि माइग्रेशन होता है, तो जब वो माइग्रेशन होता है तो एक पर्टिकुलर एरिया, एक पर्टिकुलर बॉडी जो मरीन्स की होती है वो उस, उस नेचर को, उस एरिया को, उस जगह में अ, अपने आप को एडजस्ट करते हैं। लेकिन जब वो वहाँ से दूसरी जगहों पे जाते हैं तो इन्वेसिव एलियन स्पीसीज उन जगहों पे जब थ्राइव होते हैं, it disrupts the marine food webs and causing harm to the native species. जब दूसरी जगह जाती है तो उसको पूरे स्ट्रक्चर को, पूरे फेड वेब, फूड वेब को खराब कर देती हैं और उसके चक्कर में सिचुएशन वहाँ पे फिर डिग्रेड होती है, वहाँ पे जो नेटिव स्पीसीज रहती हैं उनको हार्म पहुँचता है। ठीक है, वाइल्ड लाइफ बिहेवियर भी चेंज होता है और कैसे वेल्स और, अ, जो लार्ज, अ, फिशेज और ये सारी चीज़ें हैं, ऑर्गेनिजम्स हैं फिश के, वो इससे इम्पैक्ट होते हैं। ह्यूमंस के ऊपर डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ता है, उनके सोशो इकोनॉमिक कंडीशन पर डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ता है इसका। जैसे storms crossing warm oceans during the marine heat waves gather more water vapour अपने साथ, जब भी, जब भी ये ओशियंस के ऊपर से निकलती हैं जो गर्म, और जब ओशियन की तासीर जो होती है वो गर्म होती है तो उसके साथ वो बहुत ज़्यादा वाटर वेपर और बहुत ज़्यादा हीट अपने साथ लेके निकलता है और इवेंचुअली एक जगह ले जाके जब उससे, अ, वेपर को ले जाके वो जब resulting in more powerful winds and heavy rainfall and increase flooding on the land. इसलिए कोस्टल के आसपास के इलाकों पे इसका इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होता है कि वहाँ से इसने ये उठाया, मॉइस्चर उठाया और इवेंचुअली ले जाके डंप कर दिया एज अ रेनफॉल, रेनफॉल के फॉर्म पे। और ये बारिश हो जाने की वजह से ऐसा नहीं होता है कि बस बारिश आई और इंजॉय किया, बारिश और चली गई। इसका इम्पैक्ट वहाँ की पूरी सोशल कंडीशन ख़राब हो जाती है, वहाँ की पूरी इकोनॉमिक कंडीशन ख़राब हो जाती है। It has a profound socio economic impact on coastal communities due to intensified storms. ठीक, इन्हीं स्टॉर्म्स की वजह से जो आसपास जो मछुआरे रह रहे हैं, जो लोग ऐसे काम कर रहे हैं जिनका गुजर बसर ही ऐसे हो रहा है कि वो सुबह काम करेंगे तो शाम को उनको जाके खाना मिलेगा, लेकिन इन सारी इवेंट्स की वजह से उनका पूरा पैटर्न ही बदल जा रहा है। जिस चीज़ में वो फिशिंग करते हैं या जिस ऑर्गेनिज्म की वो फिशिंग करते हैं, जो इन सब चीज़ों के बाद जो माइग्रेशन होता है तो उनके ऊपर डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ता है कि वो स्पीसीज वहाँ से पूरी पूरी तरीके से चली जाती हैं। या इस इवेंट के बाद जो कोस्टल के आसपास के पास रह रहे लोग हैं उनके आ, उनकी जीवनी पे वही कि उनका पूरा एम्प्लॉयमेंट उस पर टिका हुआ है डेली वेजिंग पे, और वो रुक जाता है। तो इसलिए कहा जा रहा है कि इसका सोशो इकोनॉमिक इम्पैक्ट भी बहुत ज़्यादा है। और इवेंचुअली ये लोग उस स्पेसिफिक स्पीसीज की जब लाइवलीहुड इफेक्ट होती है तो इवेंचुअली जो लोग इसके ऊपर डिपेंडेंट हैं उनका लाइवलीहुड भी इफेक्ट होता है। ठीक, how global warming is affecting the marine heat waves in the ocean. अब ये जो marine heat waves लगातार आ रही हैं इसका बड़ा कारण, बड़ा मुद्दा वही है जो इवेंचुअली मतलब हम सुनते ही रहते हैं। अब शायद दिन में इससे ज़्यादा बार कोई शब्द नहीं जो सुना जाता है, विच इज़ ग्लोबल वार्मिंग। ठीक है, तो इसका इम्पैक्ट क्या है marine heat waves के ऊपर ग्लोबल वार्मिंग का? स्पेशली तीन चार इम्पैक्ट्स हैं, जैसे global warming increases the intensity, the frequency and the duration of marine heat waves. How? एक स्टडी आई थी 2018 में which revealed that the soaring global temperatures, जो ग्लोबल टेम्परेचर्स बढ़ते जा रहे हैं, have, uh, have resulted in longer lasting, more frequent and more intense marine heat waves in recent decades. ठीक है, इन ग्लोबल वार्मिंग इवेंट्स के चक्कर में जो ये, जिसका ये जो टाइम पीरियड है, जो हमने बात की थी कि पाँच दिन के बाद ये marine heatwave काउंट किया जाता है, लेकिन ये जो वीक्स, मंथ्स और ईयर्स तक चला जाता है, उसका ब्रॉड रीजन वही the super villain global warming है। Second, the ocean heat absorption. ठीक, एक दूसरा रीजन ये है ग्लोबल वार्मिंग का एक इम्पैक्ट का, ये कि ग्लोबल वार्मिंग कैसे इफेक्ट कर रहा है। तो the oceans have absorbed approximately 90% approximately 90% of the additional heat generated by the release of greenhouse gases from activities such as burning fossil fuels and deforestation. Deforestation और burning fossil fuels की वजह से ये जो हीट जनरेट होती है तो उसका 90% जो हीट है वो ओशंस अब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो जब वो इतना चीज़ अब्जॉर्ब करेगा तो कहीं ना कहीं तो वो निकलेगा ही ना। तो ओशन का हीट एब्जॉर्प्शन ये जो ग्लोबल वार्मिंग के चक्कर में होता जा रहा है, और ग्लोबल वार्मिंग किस लिए की वजह से हो रही है, डिफॉरेस्टेशन की वजह से, फॉसिल फ्यूल की बर्निंग की वजह से, तो वो इम्पैक्ट डायरेक्टली उसको इम्पैक्ट कर रहा है।
This absorption has raised the global mean surface temperature by कितना degree, by nearly 0.9 degree Celsius since 1850, 1850 से अभी तक 0.9 डिग्रीज, और इससे बहुत कम नंबर है, इसका हम टारगेट रखते हैं कि इससे इस, इसको रिड्यूस किया जाएगा। ठीक है, ये नंबर 0.9 लग रहा है पर है बहुत बड़ा। The rising ocean temperature, as global air temperature, global air temperature continue to rise due to climate change, climate change और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से वो जो टेम्परेचर राइज करता है उसकी वजह से the ocean temperature has also increased, leading to greater occurrence of, uh, वही MHW, marine heat waves. और अभी हमने बात अभी तक नहीं की है, लेकिन ये आप लोगों ने न्यूज़पेपर्स में पढ़ लिया होगा कि अल नीनो अब लग, लगभग सात साल बाद वापस आ चुका है। ठीक है, तो उसका भी एक डायरेक्ट इम्पैक्ट इस पे पड़ता है। El Nino basically refers to an abnormal warming of the surface waters in the equatorial Pacific Ocean. Pacific Ocean में यूजुअली पानी उस वक्त गर्म नहीं होता, लेकिन नॉर्मली गर्म नहीं रहता है, ठंडा रहता है, लेकिन जब ये एबनॉर्मल सिचुएशन क्रिएट होती है वो गर्म होने लग जाता है, तो it eventually leads to the El Nino, and the El Nino has an impact which further intensified the marine heat waves. ठीक, तो this weather pattern is anticipated to trigger an extreme heat, further contributing to breaking temperature records in various regions. अभी भी ये, ये माना जा रहा है कि ये जो बोला गया है कि जून से भी ज़्यादा, मतलब इस वक्त का जून धरती पे सबसे गर्म जून रहा, और ये जो जुलाई है वो उससे भी ज़्यादा heat waves, marine heat waves expect की जा रही हैं। तो इवेंचुअली सिचुएशन बस खराबी की तरफ ही जा रही है कि पिछले हमने देखा 2016 से लेके अभी तक हर साल ओशन का टेम्परेचर किसी ना किसी वजह से बढ़ता जा रहा है, किसी ना किसी, और वो क्या वजह है ये भी देखिए। और उसका इम्पैक्ट सिर्फ ह्यूमंस पे नहीं है, सिर्फ मरीन्स पे नहीं है, इवेंचुअली पूरे जो सोशो इकोनॉमिक कंडीशन है, जो लोग उन मरीन इकोसिस्टम पे सर्वाइव करते हैं, उनका पूरा वो स्ट्रक्चर, वो, वो जीवनी, वो पूरा लाइवलीहुड इम्पैक्ट हो जाता है। ठीक, आई होप आपको ये इम्पोर्टेंट और एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट और इवेंचुअली हमारे रहने के लिए डे टू डे के लिए जो एक जीवनी है उसके लिए जो इम्पोर्टेंट टॉपिक हो थोड़ा समझ आया। मिलते हैं अगले वीडियो में। Until then keep revising, keep reading. Thank you so much.